Om Shanti. Om Shanti. अंतर मन में ज्योति जगा लो, होगा दूर अंधेरा। शिव का कर लो ध्यान आ रहा पावन पुण्य सवेरा। तुम हो कौन, कहाँ से आए, अपने आप को जानो। राजयोग के द्वारा अपना परम पिता पहचानो। इसी राजपथ पर चल कर तुम पालो अपना बसेरा। तुम हो आत्मा तन से न्यारे, परमात्मा को प्यारे। दिव्य गुणों को धारण करके योगी बनो दुलारे। ज्योति बिंदु ही तोड़ेगा ये माया मोह का घेरा। अंतर मन में ज्योति जगा लो, होगा दूर अंधेरा।
Om Shanti, Om Shanti.
Om Shanti. मुरली की तारीख है एक ग्यारह बीस बीस, नवंबर मास आरंभ हुआ है। कब वर्ष शुरू होता और कब पूरा हो जाता पता नहीं चलता है। बहुत जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट समय आगे बढ़ रहा है। हम बच्चों को भी ऐसे ही पुरुषार्थ में ऐसे जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट आगे बढ़ना होगा, तभी तो मंजिल पर पहुंचेंगे। और आज रविवार है, अव्यक्त बाप दादा के रिवाइज कोर्स के महावाक्य सुनेंगे। आज शाम को भी बाप दादा की पधरामणी होगी मधुबन में। शाम को भी जरूर सब बाबा के महावाक्य सुनेंगे। आज बाबा ने श्रेष्ठ तकदीर की तस्वीर बनाने के ऊपर बहुत अच्छा गुह्य राज बताया। बाप दादा कहते हैं कि बाबा ने तो एक जैसा सभी बच्चों को तकदीर बांट के दिया, अब उसकी जो तस्वीर बनानी है वो हम सभी बच्चों को खुद अपनी तस्वीर बनानी है। तो उसके अंदर सब नंबरवार हो जाते। कोई की भी तस्वीर बनती है तो उसका विशेष आकर्षण दो चीजों से होता है। एक है चेहरे के अंदर आंखें, नैन, वो अगर बहुत सुंदर होते हैं तो वो तस्वीर खींचती है। और दूसरा चेहरे की मुस्कुराहट, तो बाबा कहते ये दो बातें चेक करो। फिर इसका बाबा ने स्पष्टीकरण दिया और बाबा कहते मैं तुमको कलम भी दे दिया, जिस कलम से तुम अपनी तस्वीर बना सकते हो। तो बाबा के ही शब्दों में हम सुनेंगे और अपनी तकदीर की तस्वीर को सुंदर सुंदर बनाते जाएंगे। एक्यूरेट बनानी है तब हमारा एक्यूरेट भक्ति मार्ग में गायन और पूजन होता है। तो बाप दादा के महावाक्य सुनेंगे। ओरिजिनल तारीख है ग्यारह चार छियासी, एटी सिक्स। और मुरली का सार है श्रेष्ठ तकदीर की तस्वीर बनाने की युक्ति। श्रेष्ठ तकदीर की तस्वीर बनाने की युक्ति। आज तकदीर बनाने वाले बाप दादा सभी बच्चों की श्रेष्ठ तकदीर की तस्वीर देख रहे। तकदीर बनाने वाले हैं बाप दादा। क्या देख रहे हैं? श्रेष्ठ तकदीर की तस्वीर। तकदीरवान सभी बने हैं। बाबा के बच्चे बने माना तकदीरवान तो बने, उसमें तो कोई दो मत नहीं है। तो तकदीरवान सभी बने, लेकिन हर एक के तकदीर की तस्वीर की जो झलक है वो अपनी अपनी है। जैसे कोई भी तस्वीर बनाने वाले चित्र बनाते हैं ना, तस्वीर बनाने वाले तस्वीर बनाते हैं तो कोई तस्वीर हजारों रुपए के दाम की अमूल्य होती है और कोई साधारण भी होती है। मान लो कोई इष्ट देव की किसने तस्वीर बनाई, चित्रकार ने कृष्ण बनाया, राधा कृष्ण बनाया, कोई भी इष्ट देव की बनाई या अन्य किसी की बनाई, तो बाबा कहते हैं कैसी उसने बनाई है उसके ऊपर उसका दाम होता है। हजारों लाखों रुपए की भी तस्वीर होती है और बहुत साधारण भी होती है, कम पैसे वाली।
यहाँ बाप दादा के द्वारा मिले हुए भाग्य को, तकदीर को तस्वीर में लाना अर्थात प्रैक्टिकल में लाना है। अब इसमें अंतर हो जाता है। तकदीर बनाने वाले ने, बाबा ने एक ही समय और एक नहीं सभी को तकदीर बांटी, लेकिन <coughs> तकदीर को तस्वीर में लाने वाली हर आत्मा भिन्न भिन्न होने के कारण जो तस्वीर बनाई है उसमें नंबरवार दिखाई दे रहे। हर एक ने हमने अपनी तस्वीर बनाई, जितनी तकदीर ऊंची तस्वीर उतनी श्रेष्ठ बनेगी। तो कैसे विविध प्रकार की तस्वीर है बच्चों की, वो बाप दादा देख रहे हैं। कोई भी तस्वीर की विशेषता नयन और मुस्कुराहट होती है, खींचती है। आंखें कितनी सुंदर बनाई है, बस सारा ध्यान तस्वीर देखा आंखों पर जाता है। और दूसरा होठों की मुस्कुराहट चेहरे को ब्यूटीफुल कर देती है। इन दो विशेषताओं से ही तस्वीर का मूल्य होता है। तो यहां भी तकदीर के तस्वीर की ये दो विशेषताएं हैं। नयन अर्थात रूहानी, विश्व कल्याणी, रहम दिल, पर उपकारी दृष्टि। नोट करो, हमारे नयनों में क्या दिखाई देना चाहिए जो हमारी तस्वीर वैल्यूएबल बने, श्रेष्ठ बने। तो बाबा कहते रूहानी, विश्व कल्याणी, रहम दिल, पर उपकारी दृष्टि। अगर दृष्टि में ये विशेषताएं हैं तो भाग्य की तस्वीर श्रेष्ठ है। अब चेक करें कि हमारे नैनों में ये सब दिखता है।
मूल बात है दृष्टि और मुस्कुराहट, चेहरे की चमक, चेहरा मुस्कुराता हुआ हो, कोई देख करके दुखी व्यक्ति भी प्रसन्न हो जाए, मूड खराब हो तो मूड बन जाए, सुख शांति के वाइब्रेशन, प्यार के वाइब्रेशन अनुभव हो। ये है सदा संतुष्ट रहने की संतुष्टता और प्रसन्नता की झलक। इसी विशेषताओं से सदा चेहरे पर रूहानी चमक आती है, रूहानी मुस्कान अनुभव होती है। ये दो विशेषताएं तस्वीर का मूल्य बढ़ा देती। कितनी गहरी बात बाबा ने बता दी। हमारी तस्वीर का मूल्य कैसे बढ़ेगा? जो बाबा ने बताया, नैन और मुस्कुराहट, चेहरे की चमक। नैनों में कितनी रूहानियत है, रहम दिल हम कितने हैं, परोपकारी कितने हैं। बाप दादा की स्मृतियों की मुस्कुराहट वो हमारी तस्वीर की वैल्यू बढ़ाती है। तो आज यही देख रहे थे, तकदीर की तस्वीर तो सभी ने बनाई है, तस्वीर बनाने की कलम बाबा ने सबको दे दी। बाबा को पहचाना, बाबा के बने, मेरा बाबा कहाँ, कलम मिल गई। कौन सी कलम वो बाबा बता रहे, वह कलम है श्रेष्ठ स्मृति और श्रेष्ठ कर्मों का ज्ञान। वो कलम से हम अपनी तकदीर बना रहे। नोट करो, श्रेष्ठ स्मृति और श्रेष्ठ कर्मों का ज्ञान। श्रेष्ठ कर्म और श्रेष्ठ संकल्प अर्थात स्मृति। इस ज्ञान की कलम द्वारा हर आत्मा अपने तकदीर की तस्वीर बना रही है।
और बना भी ली है। तस्वीर तो बन गई, नैन चैन भी बन गए। पहले आर्टिस्ट क्या करता है, एक माप लेकर के और उसको तो टोटल तो बना लेता है, फिर उसको रिफाइन करना होता है। तो बाबा कहते बाबा के बच्चे बने हो, हमने हमारी तस्वीर बना लिया है, अब आगे कैसे उसकी रिफाइननेस होनी चाहिए वो बाबा भी हम बच्चों को सिखा रहे हैं और हमें वो करना होगा। तो बाबा कहते नैन चैन भी बन गए, अब लास्ट टचिंग है। टचिंग लास्ट करनी होती है ना, तो लास्ट टचिंग है संपूर्णता की, बाप समान बनने की। डबल विदेशी चित्र बनाना ज्यादा पसंद करते हैं ना, तो बाप दादा भी आज सभी की तस्वीर देख रहे, सभी कल्पना करके सामने सोचो, आज भी बाप दादा मेरी तस्वीर देख रहे, कैसी दिखती होगी बाबा को। हरेक अपनी तस्वीर देख सकते हो ना कि कहां तक हमारी तस्वीर मूल्यवान बनी है, उसका मूल्य कितना, वैल्यू कितनी। सदा अपनी इस रूहानी तस्वीर को देख, इसमें संपूर्णता लाते रहो, लास्ट टचिंग करते रहो। विश्व की आत्माओं से तो श्रेष्ठ भाग्यवान कोटों में कोई <clears throat> और कोई में भी कोई अमूल्य वह श्रेष्ठ भाग्यवान तो हुई, वो तो हमारी फाइनल बात हो गई। बाबा को पहचाना, तकदीरवान बन गए। तो बाबा कहते कोटों में कोई और कोई में कोई, वो भाग्यवान की लिस्ट में हम सभी बच्चे हैं। लेकिन एक है श्रेष्ठ और दूसरे हैं श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ। तो श्रेष्ठ बने हैं व श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ बने हैं, ये चेक करना है।
अच्छा, अब डबल विदेशी रेस करेंगे ना, आगे नंबर लेना है वह आगे वालों को देख के खुश होना है। बाबा पूछ रहे, आगे जो जा रहे हैं उनको देख देख के खुश होना है या खुद को भी आगे बढ़ाना है? देख देख कर खुश होना भी आवश्यक है, लेकिन स्वयं पीछे होकर के नहीं, साथ साथ होते दूसरों को भी देख हर्षित होकर के चलो। स्वयं भी आगे बढ़ो और पीछे वालों को भी आगे बढ़ाओ। इसी को कहते हैं पर उपकारी। खुद पे भी उपकार और दूसरों पे भी उपकार करे। ये पर उपकारी बनना, इसकी विशेषता है स्वार्थ भाव से सदा मुक्त रहना। हर परिस्थिति में, हर कार्य में, हर सहयोगी संगठन में जितना निस्वार्थपन होगा उतना परोपकारी होंगे। निस्वार्थ वृत्ति स्वयं सदा भरपूर अनुभव करेगा, सदा प्राप्ति स्वरूप की स्थिति में होगा। कौन? जो परोपकारी है। तब परोपकारी की लास्ट स्टेज अनुभव कर और दूसरों को भी करा सकेंगे। जैसे ब्रह्मा बाप को लास्ट समय की स्थिति में उपराम और परोपकार ये विशेषता सदा देखी। दादियां और दीदियां जो लगातार साकार बाबा के अंग संग रहे, सभी के ये अनुभव रहे। लास्ट लास्ट दो तीन वर्ष बाप दादा ब्रह्मा बाबा कितने उपराम हो गए, सुनते हुए न सुन रहे थे। बाबा यहाँ हैं फिर भी बाबा यहाँ नहीं है, ऐसा सभी को अनुभव हुआ। तो बाबा बता रहे हैं कि कैसे लास्ट समय ब्रह्मा बाबा की क्या स्थिति रही, उपराम और परोपकार। स्व के प्रति कुछ भी स्वीकार नहीं किया।
न महिमा स्वीकार किया, न वस्तु स्वीकार किया, बिल्कुल उपराम हो गए। और न रहने का स्थान स्वीकार किया। आदि से अंत तक बाबा उस ही स्थान पर साधारण रीति से रहे। स्थूल और सूक्ष्म सदा पहले बच्चे, अच्छे अच्छे मकान बन रहे थे, बाबा के होते ही बन रहे थे, बाबा उसी में रहे। बाबा को कहा, लेकिन बाबा ने कहा नहीं। झोपड़ी भी बाबा के समय पर ओरिजिनल थी, ये तो बाद में फिर उसको थोड़ा सा अच्छा रूप दिया। तो हमेशा बाबा का था पहले बच्चे, इसको कहते परोपकारी। दोनों क्लियर किया बाबा ने, उपकार, परोपकारी और उपराम, ये दोनों स्थिति ब्रह्मा बाबा की लास्ट में देखी। <coughs> यही संपन्नता की, संपूर्णता की निशानी है। क्लियर हो गया? अब हमको भी अगर बाप समान ऐसे संपूर्ण बनना है, संपूर्ण अपनी तकदीर की तस्वीर एक्यूरेट बनानी है, तो इस स्टेज पर आना पड़ेगा। मुरलियां तो बहुत सुनी, अब मुरलीधर बन सदा नाचते और नचाते रहना है। मुरली से सांप के विष को भी समाप्त कर ले। देखो दुनिया में खेल दिखाते ना ये सारे, कि सांप को वश करने के लिए मुरली चलाता है, तो सांप तो विकार है। वैसे तो बोलते सांप को कान नहीं होते, बहरा होता है, लेकिन ये विकार रूपी सांप, इनको वश करने के लिए हमें मुरलीधर बनना है। तो ऐसा मुरलीधर हो जो किसी का कितना भी कड़वा स्वभाव संस्कार हो उसको भी वश कर दे। सारा गड़बड़ तो यही बात करती है ना, किसी का स्वभाव संस्कार हमें अगर विघ्न डालता है, वहीं हमारी स्थिति बिगड़ जाती। वो तो अपने संस्कार के वश कर्म करते, स्थिति हमारी बिगड़ती।
तो बाप दादा कह रहे हैं कि मुरलीधर बन करके उनके उस कड़वे जैसे विष को वश कर लिया, स्वभाव संस्कार जो कड़वा है, तो बाबा कहते हैं कि उसको वश करो, अर्थात उनसे मुक्त करके उसको भी नचाओ, नचाओ, डांस करे, प्रफु-, प्रफुल्लित रहे, हर्षित बना दो। अभी ये रिजल्ट देखेंगे कि कौन-कौन ऐसे योग्य मुरलीधर बनते। इसीलिए किसी का हम कंप्लेन नहीं कर सकते कि मेरे साथी का ये स्वभाव है, मेरे घर में इसका ये स्वभाव संस्कार है, तो जमता नहीं है। हमें अपनी शक्ति से, योग की शक्ति से उसको भी वश कर देना। मुरली से भी प्यार है, मुरलीधर से भी प्यार है। बोलो है सभी को बाबा की मुरली से प्यार है? है। कितना है? 100%। मुरलीधर से प्यार है? 100%। तो क्या करना पड़ेगा? लेकिन प्यार का सबूत जो मुरलीधर की हर बच्चे प्रति, जो मुरलीधर की हर बच्चे के प्रति शुभ आशा हो, वह प्रैक्टिकल में करके दिखाओ। बाबा कहते उसका सबूत दो। बाबा से प्यार है मुरलीधर से, बाबा की मुरली से प्यार है, तो मुरली के अंदर जो बाबा युक्ति बताते, शिक्षाएं देते, उसको प्रैक्टिकल लाओ, सबूत दो। प्यार की निशानी है जो कहा वो करके दिखाना। देखो बाबा को हम कितना सबूत दे रहे हैं। तो ऐसे मास्टर मुरलीधर हो ना, बाबा को बताओ, ऐसे मुरलीधर हो ना, बनना ही है। अब नहीं बनेंगे तो कब बनेंगे? सारे कल्प में एक ही बार संगम युग पर मुरली सुनते, मुरलीधर की मुरली, मुरली तेरे में है जादू। कितना मुरली का महत्व है, और वो बच्चे सुनते। तो अब नहीं बनेंगे तो कब?
करेंगे ये ख्याल नहीं करो, करना ही है। हर एक ये सोचे कि हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा। और अगर हम शब्द को निकाल कर मैं शब्द लगाएंगे ना, और उमंग आएगा। मैं नहीं करूंगी तो कौन करेगा, मुझे ही करना है, हमको करना है, हमको बनना है। कल्प की बाजी जितनी ही है, पूरे कल्प की ये बात, हर कल्प हमारा फिक्स हो जाएगा। तो फर्स्ट डिवीजन में आना है, ये दृढ़ता धारण करनी है। कोई नई बात कर रहे हो क्या? बाप दादा पूछते हैं, कोई नई बात कर रहे हो? हर कल्प के विजयी है ना। कितनी बार की हुई बात को सिर्फ लकीर के ऊपर लकीर खींच रहे, रिपीट कर रहे, लकीर के ऊपर लकीर खींच रहे, बहुत बार किया। ड्रामा की लकीर खींची हुई है, कोई नई लकीर नहीं लगा रहे। तो सोचो, अगर नई लकीर कोई बोले लगाओ, तो बाबा कहते सोचने की मार्जिन है कि मैं लकीर लगा रही हूं, सीधी आएगी कि नहीं, टेढ़ी तो नहीं हो जाएगी। लकीर ड्रामा में लगी हुई है, उसको डार्क कर रहे हम फिर से। तो बाबा कहते नई लकीर नहीं लगा रहे हो, जो सोचो पता नहीं सीधी होगी कि नहीं। कल्प कल्प की बनी हुई प्रारब्ध को सिर्फ बनाते हो, क्योंकि कर्मों का फल का हिसाब है। तो बाकी नई बात क्या है? ये तो बहुत पुरानी है, हुई पड़ी है। ये है अटल निश्चय, इसको दृढ़ता कहते हैं। है उतना अटल निश्चय, हुई पड़ी है, सिर्फ रिपीट करना है। इसको तपस्वी मूर्त कहते हैं। हर संकल्प में दृढ़ता माना तपस्या, तपस्या माना दृढ़ता, दृढ़ता माना तपस्या।
अच्छा, <clears throat> बाप दादा हाईएस्ट होस्ट भी है, गोल्डन गेस्ट भी है। बहुत अच्छी बात बाप दादा बता रहे हैं। बाप दादा highest host, golden guest. Host बनकर मिलते हैं और गेस्ट बनकर के आते हैं, लेकिन गोल्डन गेस्ट, कौन से गेस्ट? बाबा हमारे गोल्डन गेस्ट, चमकीला है ना। गेस्ट तो बहुत देखे लेकिन गोल्डन गेस्ट नहीं देखा। जैसे चीफ गेस्ट को बुलाते हो तो thanks देते हैं ना, तो ब्रह्मा बाप ने भी होस्ट बन इशारे दिए और गेस्ट बन सबको मुबारक दे रहे। जिन्होंने पूरी सीजन में सेवा की उन सबको गोल्डन गेस्ट के रूप में बधाई दे रहे। सबसे पहली मुबारक किसको देंगे बाबा? तो बाबा कहते वो है निमित्त दादियां। है ही है सवाल नहीं, निमित्त दादियां। बाप दादा <clears throat> निर्विघ्न सेवा के समाप्ति की मुबारक दे रहे। मधुबन निवासियों को भी निर्विघ्न हर्षित बन मेहमान निवाजी करने की विशेष मुबारक दे रहे। सब जाते हैं मधुबन निवासी, सब हाथ में देते, सुबह चाय से लेकर रात्रि तक जो भी चीज चाहिए रेडी मिलती है। कितनी अच्छी सेवादारी है। सब जाने वाले बाबा के बच्चे खुश होते हैं, संतुष्ट होते हैं, बहुत अच्छा लगता है। बाबा के घर में सब हाथ में मिलता। तो ऐसे मधुबनी वासियों को भी बाबा मुबारक दे रहे। भगवान भी मेहमान बनाया तो बच्चे भी आए। जिसके घर में भगवान मेहमान बनकर के आवे वो कितने भाग्यशाली। कॉमन दुनिया में कहावत है, अभी के समय की नहीं, पहले की बात है, कहते घर में मेहमान आए माना भाग्यवान हो, भाग्यवान के घर में मेहमान आते। आजकल तो बोलेंगे मेहमान आवे ही नहीं, और अगर भूल से आ गया तो सोचेंगे जाएंगे कब।
तो उल्टा जमाना हो गया। लेकिन कहावत ये है, और हमारे पास मेहमान बनकर कौन आया? स्वयं भगवान। कितने हम बच्चे भाग्यशाली। तो बाबा कहते हैं भगवान मेहमान बनकर आवे, कितने भाग्यशाली। रथ को भी मुबारक है, गुलजार दादी का रथ, बाबा उनको भी मुबारक दे रहे, दादियों को, मधुबन निवासियों को, रथ को, क्योंकि यह पार्ट बजाना भी कोई कम बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। ऑलमाइटी अथॉरिटी भगवान, निराकार शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा, दो दो आत्माओं की प्रवेशता और कितना घंटे लगातार सेवा, कम बात नहीं। इतनी शक्तियों को इतना समय प्रवेश होने पर धारण करना ये विशेष पार्ट है। लेकिन ये समाने की शक्ति का फल आप सबको मिल रहा। तो समाने की शक्ति की विशेषता से बाप दादा की शक्तियों को समाना, ये भी विशेष पार्ट कहो या गुण कहो। तो सभी सेवाधारियों में यह भी सेवा का पार्ट बजाने वाली निर्विघ्न रही। कौन? दादी गुलजार रथ। बाबा कहते निर्विघ्न रही, उसके लिए मुबारक और पद्मा पदम thanks. देखो भगवान thanks दे रहे, डबल विदेशियों को डबल thanks, guest बनकर, होस्ट बनकर, नंबरवार बाबा सबको thanks दे रहे। अब डबल विदेशी, डबल विदेशियों को डबल thanks. क्यों? क्योंकि डबल विदेशियों ने मधुबन की शोभा कितनी अच्छी कर, घूमते हैं ना मधुबन में, फॉरेनर फॉरेनर, शोभा हो जाती है। ब्राह्मण परिवार के श्रृंगार डबल विदेशी। ब्राह्मण परिवार में देश वालों के साथ विदेशी भी हैं, तो पुरुषार्थ की भी मुबारक और ब्राह्मण परिवार का श्रृंगार बनने की भी मुबारक। <clears throat> खुद पुरुषार्थ किया और हमारे लिए श्रृंगार बने, दोनों मुबारक बाबा दे रहे।
मधुबन परिवार की विशेष सौगात है, सौगात हो विदेशी, इसलिए डबल विदेशियों को डबल मुबारक, चाहे कहां भी हो, चाहे मधुबन बैठे या अपने स्थान पर। सामने तो थोड़े हैं, लेकिन चारों ओर के भारतवासी बच्चों को और डबल विदेशी बच्चों को बड़ी दिल से मुबारक दे रहे। हर एक ने बहुत अच्छा पाठ बजाया। अब सिर्फ एक बात रह गई, कौन सी? समान और संपूर्णता की। दादियां भी मेहनत अच्छी करती हैं, बाप दादा दोनों का पार्ट साकार में बजा रही हैं, इसलिए बाप दादा दिल से स्नेह के साथ मुबारक दे रहे। इतने पार्टियों से मिलना बैठना, बाबा कहते कितनी बड़ी बात है दादियों के लिए, मुबारक दे रहे। सबने बहुत अच्छा पार्ट बजाया। ऑल राउंड सब सेवादारी, चाहे छोटी सी साधारण सेवा हो, लेकिन वो भी महान है। ये भी याद रखिए, बाप दादा के घर में सेंटरों पर झाड़ू लगाने की सेवा मिली ना, वो भी महान है। हर एक ने अपना जमा भी किया, पुण्य भी किया। <coughs> सभी देश विदेश के बच्चों के पहुंचने की भी विशेषता मुबारक योग्य है। सब महारथियों ने मिलकर सेवा का श्रेष्ठ संकल्प प्रैक्टिकल में लाया और लाते भी रहेंगे। सेवा में जो निमित्त है उन्हों को भी तकलीफ नहीं देनी चाहिए। <clears throat> अपने अलबेलेपन से किसको मेहनत नहीं करानी चाहिए। बाबा बहुत अच्छी बात सिखा रहे, ये मेहनत का भी बोझ चढ़ता है। अपनी वस्तुओं को संभालना ये भी नॉलेज है। देखो ये पॉइंट ध्यान से सुनो। कई लोग सेवा लेते हैं ना स्थूल रीति से भी, बाबा कहते अपनी वस्तुओं को संभालना ये भी नॉलेज है। याद है ब्रह्मा बाबा क्या कहते थे? एक कहावत है, याद रखो। रूमाल खोया ना, मान लो किसी का रूमाल गुम हो गया, रूमाल आज रूमाल खोया, कल खुद भी खो खो देगा खुद को। सुना सभी ने, जो रूमाल खोता है या कोई भी वस्तु खो देता है, वो खुद भी खो जाएगा ना, मालूम नहीं पड़ेगा।
हर कर्म में श्रेष्ठ और सफल रहना, इसको कहते हैं नॉलेजफुल। हर चीज की वैल्यू है, शरीर की भी नॉलेज और आत्मा की भी नॉलेज, दोनों नॉलेज हर कर्म में चाहिए। शरीर के बीमारी की भी नॉलेज चाहिए। अब ये बात भी ध्यान से सुनो, मेरा शरीर किस विधि से ठीक चल सकता है, हर एक को अपने शरीर का पता है। ऐसे नहीं, आत्मा तो शक्तिशाली है ना, शरीर कैसा भी हो, शरीर ठीक नहीं होगा योग नहीं लगेगा। कितना ध्यान रखना पड़े। कई लोग गोली भी नहीं खाते, बीमार होकर आप ही ठीक हो जाएंगे, रिएक्शन होगा, इन्फेक्शन होगा, ये हजम नहीं होती है। शरीर को ठीक रखना पड़े। अगर शरीर ठीक नहीं, योग नहीं लगेगा बाबा कहते, तो उसका भी ध्यान रखना पड़ता है, नॉलेज रखनी पड़ती है। शरीर ठीक नहीं, योग नहीं लगेगा, फिर शरीर अपनी तरफ खींचेगा। अब गोली नहीं खाई, दवा नहीं खाई, शरीर खींचेगा, इसलिए नॉलेज फुल में ये भी नॉलेज आ जाती है। सब नॉलेज रखना बहुत जरूरी है। सब ध्यान से रखो और सुनो और प्रैक्टिकल करो, ठीक है। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों को बाप दादा याद प्यार नमस्ते दे रहे, लेकिन अब हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को, माता पिता को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। अभी हम सुनेंगे वरदान। चार वरदान। न्यारे और प्यारे बनने का राज जानकर, न्यारे और प्यारे बनने का राज जानकर राजी रहने वाले राजयुक्त भव। जो बच्चे प्रवृत्ति में रहते न्यारे और प्यारे बनने का राज जानते हैं, वह सदा स्वयं भी स्वयं से भी राजी रहते हैं और प्रवृत्ति को भी राजी रखते हैं। साथ साथ सच्ची दिल होने के कारण साहेब भी सदैव उन पे राजी रहता, सच्चे दिल पर साहेब राजी। ऐसे राजी रहने वाले राजयुक्त बच्चों को अपने प्रति व अन्य किसी के प्रति किसी को काजी बनाने की जरूरत नहीं। काजी माना बीच में दलाल।
क्योंकि वो अपना फैसला अपने आप कर लेते, बीच में कोई नहीं चाहिए, डायरेक्ट कनेक्शन, एक बल एक भरोसा। इसलिए उन्हें किसी को काजी, वकील, जज बनाने की जरूरत ही नहीं। स्लोगन है, सेवा में जो दुआएं मिलती है वह दुआएं तंदुरुस्ती का आधार है। दुआएं बहुत काम आती है और इमरजेंसी में काम आती है। सर्वश्रेष्ठ खजाना है दुआओं का। हर समय चेक करो दुआएं जमा हो रही है तो दुआएं मिलती है ना, वो है तंदुरुस्ती का आधार। शरीर और आत्मा दोनों की तंदुरुस्ती दुआएं बना के रखती है। ठीक है, अच्छा, Om Shanti.
तार मन की तुम्ही से जुड़ी ही रहे, आत्म ज्योति सभी की जगी ही रहे। आरज़ू है यही कि तेरी गोद में बाबा हंसती हर एक जिंदगी रहे। तार मन की तुम्ही से जुड़ी ही रहे, आत्म ज्योति सभी की जगी ही रहे। आरज़ू है यही कि तेरी गोद में बाबा हंसती हर एक जिंदगी रहे। तार मन की तुम्ही से जुड़ी रहे।